और आप इस बात पर जोर दे रहे थे कि इस देश में कम चुनाव होने चाहिए, क्योंकि शायद तब पॉलिटीशिन्स जरूरी मामलों पर ध्यान दे? मैंने कम नहीं कहा, मैंने कहा जादा केंद्रित। इतने जादा बिखरे हुए नहीं। हाँ, देखे, अभी होता ये है कि अभी अगर यहां की या वहां की कुछ राजे सरकारें गिर जाएं या कुछ हो जाएं, बीच-बीच में आप खुद ही देखे, आप तो न्यूस बिजनस में हैं, आप जानती हैं, लगबग हर समय, आप लोग के लेक्शन की बातें करते रह हर राज्य का चुनाओ, राष्ट्रे चुनाओ जैसा बन गया है, देखे, अभी अगर कहीं दूसरे राज्यों में चुनाओ चल रहा है, पर ऐसा लगता है जैसे हर जगा चुनाओ चल रहे हैं, कि आप मुझे छोड़ेंगी नहीं, अगर आसम में कोई इलेक्शन चल रहा ह तो आप उसे मेरे घर तक ले आएंगे, तो मुझे लगता है कि यहीं पर इलेक्शन हो रहे हैं, हर समय इस तरह के लुभावने वादे होते रहते हैं, जो असल में किया जाना चाहिए, वो हो ही नहीं पाता, मुझे लगता है इसके लिए कोई कानून होना चाहिए, अगर आप मुझे पूछें, अगर आप चाहें, तो सारे विधान सभाज चुनाओ एक टाइम पर और लोग सभा चुनाओ दूसरे टाइम पर, और ये पूरी हो जाने चाहिए, लोग इसका विरोध करेंगे क्योंकि कई राजनीतिक मुद्धे हैं, मुझे पता है, पर इस देश के मुद्धे, इस देश को आगे बढ़ने का मुद्धा सबसे बड़ा मुद्धा है, हमने इसी के लिए उन लोगों को चुनाओ है